ऑलराइट गाइस, सो आज मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊंगा कि बेस क्लास के अंदर कंस्ट्रक्टर जो है वो अगर है तो डिराइव क्लास में किस तरह आप यूज़ करोगे कंस्ट्रक्टर के कॉन्सेप्ट को। जब आप इनहेरिटेंस करते हो तो कंस्ट्रक्टर कब कौन सा रन होता है, ये सारे कन्फ्यूजन बहुत सारे लोगों के दिमाग में आ रहे थे। और भाई आए भी क्यों ना, मैं तो ये कहूँगा आप लोग अगर अच्छे से इनहेरिटेंस कर रहे हो तो डेफिनेटली ये सवाल मैं आप लोगों से एक्सपेक्ट करूँगा। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को इन सारे सवालों का जवाब देने वाला हूँ और ये वीडियो कंस्ट्रक्टर के जो जितने भी डाउट हैं वो क्लियर कर देगा। सबसे पहले मैं चालू करूँगा थोड़ी सी थ्योरी के साथ, बहुत ही थोड़ी सी थ्योरी जितनी रिक्वायर्ड है उसके साथ, तो थोड़ा ध्यान यहाँ पर ज़्यादा देना क्योंकि इनहेरिटेंस जो है थोड़ा सा ट्रिकी कॉन्सेप्ट हो जाता है कंपेयर टू जो बेसिक होते हैं C प्लस प्लस के फॉर लूप वाइल लूप, उनके कंपैरिजन में थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है और यही जो है C प्लस प्लस को खास बनाता है। तो बहुत ध्यान से सुनना मेरी बातों को और कंस्ट्रक्टर एक बार रिकॉल करवा देता हूँ सबसे पहले क्या होता है। देखो मान लो आपके पास एक क्लास है, ठीक है, मेरे पास एक क्लास है, मैंने कहा क्लास ए, ठीक है, क्लास ए, और क्लास ए को अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, चाहता हूँ कि मैं जब इसका ऑब्जेक्ट बनाऊँ तो मैं इस तरह से बना लूँ, ए का एक ऑब्जेक्ट मुझे बनाना है और इसमें थ्री और फोर मुझे पास करके इसकी जो वैल्यूज़ हैं, मान लो इसमें इंट ए और बी है, ठीक है, मान लो इसमें इंट ए और बी है, मैं चाहता हूँ ए की वैल्यू तीन हो जाए, बी की वैल्यू मान लो चार हो जाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ए और बी की वैल्यू को तीन या चार कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो मैंने लिख दिया कि ए और मैंने मान लो एक्स वाई लिख दिया, एक फंक्शन बना लिया और इसके अंदर मैंने कह दिया ए जो है वो एक्स हो जाए और बी जो है वो वाई हो जाए। तो क्या होगा, जब आप इस तरह से पास करोगे इन वैल्यूज़ को तो आपका जो ऑब्जेक्ट बनेगा उसमें बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू तीन और चार होगी क्योंकि आपने पास करी है। तो ये कंस्ट्रक्टर होता है कि भाई मैं ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, इस ऑब्जेक्ट में जो क्लास के ये वेरिएबल्स हैं इनकी वैल्यूज़ मैं पास कर रहा हूँ कुछ, तो ये जो वैल्यूज़ हैं वो आप चाहोगे कि ए और बी को मिल जाएँ, जो मेरे क्लास के प्राइवेट वेरिएबल्स हैं या पब्लिक भी हो सकते हैं, उनको मिल जाए, ठीक है, कंस्ट्रक्टर की मदद से। तो आप लोग जो है इसको बड़े आराम से यहाँ पर पास करा सकते हो। तो चलो थोड़ी सी बातें यहाँ पर देख लेते हैं। देखो जब हमने इनहेरिटेंस की बात करी थी पहली बार, हमने कहा था कि भाई इनहेरिटेंस हम कर रहे हैं, तब हम लोगों ने क्या कहा था, हमने इनहेरिटेंस के अंदर क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट को देखा था, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जो इनहेरिटेंस है उसमें अगर आप लोग कंस्ट्रक्टर यूज़ करना चाहते हैं तो कैसे करोगे। तो ऐसा नहीं है कि हम लोग नहीं कर सकते यूज़, ठीक है, we can use constructor in derive class. तो ये पॉइंट तो एकदम क्लियर है क्योंकि ये वीडियो बन रहा है तो पॉइंट तो है ही है ये, ठीक है, कि इस्तेमाल तो यार हो ही सकता है। अब if base class constructor does not have any arguments, अगर आपके बेस क्लास कंस्ट्रक्टर में कोई आर्ग्यूमेंट नहीं है, मान लो यहाँ पर जो है मैंने क्या बनाई, एक क्लास बनाई ए, ठीक है, एक ए बना दी क्लास और ए से मैं डिराइव कर रहा हूँ बी, अब मान लो ए में कंस्ट्रक्टर है तो जब मैं बी का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो वो ए का कंस्ट्रक्टर अपने आप कॉल हो जाएगा। तो आप लोगों को जो है कोई कंस्ट्रक्टर बनाने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो ए का जो कंस्ट्रक्टर है वो बाय डिफ़ॉल्ट अपने आप यहाँ पर कॉल हो जाएगा, ठीक है। चलो ये चीज़ जो है एकदम क्लियर आपको हो गई होगी। लेकिन अगर एक से ज़्यादा आर्ग्यूमेंट है आपके बेस क्लास के कंस्ट्रक्टर में, मान लो ए जो है आपका ले रहा है कोई वैल्यूज़ दो, ठीक है, मान लो जैसे कि हमने अभी पिछली वाली स्लाइड में देखा था यहाँ पर कि ए ले रहा था तीन और चार, अगर इस तरह के आर्ग्यूमेंट्स ले रहा है आपके बेस क्लास का कंस्ट्रक्टर, तो आप लोगों की जो डिराइव क्लास है जब आप उसका ऑब्जेक्ट बना रहे हो तो आपको बताना पड़ेगा कि भाई ए तुम्हारे पास जो कंस्ट्रक्टर है उसके अंदर जो वैल्यूज़ हैं उनमें ये देख के अपने आप को कंस्ट्रक्ट करा लो, ठीक है। तो उसको जो है बेस क्लास के कंस्ट्रक्टर की वैल्यूज़ को बताना पड़ेगा कौन सी वाली पास करनी है, क्योंकि जो बेस क्लास है उसमें एक कंस्ट्रक्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हो कि बी में सारी वैल्यूज़ देकर ए को आप वैल्यू पास करा सकते हो, ठीक है। अब ये सिंटेक्स क्या होता है इस चीज़ का ये अभी थोड़ी देर में देखेंगे, लेकिन ऐसा जो है वो पॉसिबल है। तो बी में आप वैल्यूज़ को पास कराओगे, लेकिन आप लोग को क्या करना पड़ेगा, ए के कंस्ट्रक्टर को बनाना पड़ेगा। तो देखो, but if there are one or more arguments in the base class constructor, derived class need to pass arguments to the base class constructor. यानी कि बी जो है, बी का जो ऑब्जेक्ट है उसको पास करनी पड़ेंगी वैल्यूज़ हमको, और उसके बाद वो बनाएगा ए के कंस्ट्रक्टर को। कैसे बनाएगा वो एग्जाम्पल में दिखा दूंगा आप लोगों को। अभी के लिए इस पॉइंट को आप लोग बस एज अ थ्योरी ग्रास्प कर लो, ठीक है। जब हम एग्जाम्पल्स देखेंगे तो क्लैरिटी हो जाएगी, टेंशन मत लो बिल्कुल भी। If both base and derive class constructors हैं, अगर दोनों के बेस का भी कंस्ट्रक्टर है, डिराइव का भी कंस्ट्रक्टर, यानी कि जो हमारा बी है उसमें भी कंस्ट्रक्टर है और उसी के साथ साथ हमारा जो ये है ए इसमें भी कंस्ट्रक्टर है, तो बी में भी कंस्ट्रक्टर है, ए में भी कंस्ट्रक्टर है, तो कौन सा पहले कॉल होगा? तो बेस क्लास का कंस्ट्रक्टर पहले कॉल होता है, याद रखना, ठीक है। आर्ग्यूमेंट्स हो या ना हो, अब यहाँ पर बेस क्लास का जो कंस्ट्रक्टर है वो पहले कॉल होगा। चलो जी बढ़िया। कंस्ट्रक्टर्स इन मल्टीपल इनहेरिटेंस देख लेते हैं। तो सबसे पहले मल्टीपल इनहेरिटेंस क्या होती है? मल्टीपल इनहेरिटेंस ये होती है भाई दो क्लासों से एक क्लास बन गई। In multiple inheritance base class are constructor constructed in the order in which they appear in class declaration. ज़रा इस चीज़ को मैं क्लियर कर दूं। एक क्लास ए है, एक क्लास बी है, एक क्लास सी है। ए और बी ने मिलके बनाई सी क्लास, ठीक है। यहाँ पर मैं बड़ा रफ सा डायग्राम बना रहा हूँ, डब्बे में इनको इनक्लोज नहीं कर रहा हूँ, आप चाहो तो कर लेना इस तरह से डब्बे में इनक्लोज इनको, थोड़ा थोड़ी सी क्लैरिटी आ जाती है कि हाँ भाई बात चल रही है क्लास होगी। डायग्राम आप लोगों को थोड़े से फैमिलियर लगने लगते हैं। ए बी से सी बनी यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर होगा क्या कि जब मैं सी को बना रहा हूँ, अगर मैंने सी को बनाने के डिक्लेरेशन में ए को पहले लिखा है और बी को बाद में लिखा है, तो ए का कंस्ट्रक्टर पहले एग्जीक्यूट होगा, बी का बाद में होगा। लेकिन अगर मैंने बी को पहले लिखा है और ए को बाद में लिखा है, तब क्या होगा? तब बी का कंस्ट्रक्टर पहले एग्जीक्यूट होगा, फिर ए का एग्जीक्यूट होगा। तो मल्टीपल इनहेरिटेंस का जो है ये नियम है, तो ये नियम आप लोग मल्टीपल इनहेरिटेंस का याद रखना। मल्टी लेवल इनहेरिटेंस में क्या होगा? अब ये मल्टी लेवल इनहेरिटेंस क्या होती है मैं ज़रा यहाँ पर लिख देता हूँ इसको, नहीं तो आप कहीं कंफ्यूज हो जाओ। ये मल्टीपल है या मल्टी लेवल बना लेता हूँ, या मल्टी लेवल लिख के बना लेता हूँ। और मल्टी लेवल में क्या होगा, मल्टी लेवल बड़ा आसान है। यहाँ पर जैसे एक ये है ए आपका, और उसके बाद आपका यहाँ पर बी है, और उसके बाद आपका यहाँ पर सी है, और यहाँ पर सिंपल से नीचे की डायरेक्शन में तीर जा रहे हैं, यानी कि ए से बना बी, बी से बना सी। तो सी का जब आप ऑब्जेक्ट बनाओगे तो क्या ऑर्डर होगा कंस्ट्रक्टर के एग्जीक्यूशन का? तो सबसे पहले ए का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, फिर बी का कॉल होगा, और उसके बाद अगर सी का अपना कंस्ट्रक्टर है तो वो कॉल होगा। तो जो ऑर्डर है इनहेरिटेंस का, जिसमें इनहेरिट हो रहे हैं ऑब्जेक्ट्स, उस ऑर्डर में एग्जीक्यूट हो जाएंगे। आपका जो एग्जीक्यूशन है ए से बी बनेगा, बी से सी बनेगा। तो ये मल्टी लेवल इनहेरिटेंस है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। हालांकि मैंने बता रखी है ये सब चीज़ें, लेकिन उसके बाद भी क्या होता है ना, जब आप बिगिनर होते हो तो एकदम से क्लिक नहीं करता है, एंड दैट्स टोटली फाइन। इसको याद ऐसे रख लो कि मल्टी लेवल मतलब इसकी अलग अलग लेवल है, लेवल वन लेवल टू होता है ना, लिफ्ट में जाते हो level one level two level three, ऐसे करके याद कर लो इसको कि लिफ्ट है। और ये तो लिफ्ट की तरह कहीं से कहीं तक दिख नहीं रहा है, तो ये बचा मल्टीपल, तो ये मल्टीपल है, ठीक है। यानी कि मल्टीपल क्लासों ने मिलकर एक क्लास को बना दिया, तो वो मल्टीपल इनहेरिटेंस हो गई। तो ऐसे करके जो है आप इसको जो है याद रख सकते हो, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को जो है यहाँ पर ये चीज़ जो है समझ में आ गई होगी। अब एक स्पेशल सिंटेक्स की बात कर लेते हैं, क्या है वो स्पेशल सिंटेक्स? चलो चलते हैं, देखते हैं स्पेशल सिंटेक्स क्या है। स्पेशल सिंटेक्स ये है कि भाई कन्वीनियंस आप लोगों के लिए, आप लोगों को कन्वीनियंस देने के लिए स्पेशल सिंटेक्स बनाया गया। क्या कन्वीनियंस देने के लिए बनाया गया? देखो मोस्ट ऑफ द केसेस में आप क्या करोगे, आपकी एक बेस क्लास होगी, एक डिराइव क्लास होगी, ठीक है। तो मल्टीपल भी डिराइव क्लास हो सकती है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बहुत ही सिंपल इनहेरिटेंस करोगे, सिंगल इनहेरिटेंस करके ही आपका काम चलेगा हर बार, ऐसा नहीं है। मान लो ए बी सी करके आपने बना ली, ए से बनाई आपने बी और बी से बनाई आपने सी, ठीक है। अगर आपकी इनहेरिटेंस कुछ इस प्रकार से दिखती है, अगर आपकी इनहेरिटेंस कुछ इस प्रकार से दिखती है तो क्या होगा? तो आप लोग चाहोगे मोस्ट ऑफ द केसेस में आप लोग सी का ही ऑब्जेक्ट बनाओगे। हमने देखे इतने सारे एग्जाम्पल्स अभी क्लासेस के, अगर आप प्लेलिस्ट फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा कितने सारे एग्जाम्पल हमने देखे। तो सी का ऑब्जेक्ट बनाओगे आप, और जब आप सी का ऑब्जेक्ट बनाओगे तो क्या होगा, तो आप लोग चाहोगे कि बी का कंस्ट्रक्टर कॉल हो, ए का कंस्ट्रक्टर कॉल हो, तो उस केस में ना आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। इसलिए C++ एक स्पेशल सिंटेक्स सपोर्ट करता है आर्ग्यूमेंट्स पास करने के लिए। अब मैं यहाँ पर एक एग्जांपल देता हूँ। मान लो यहाँ पर A one A two variables हैं, यहाँ पर B one B two variables हैं। बहुत ध्यान से मेरी बात को सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। A one A two variables हैं ए क्लास के, बी वन बी टू हैं बी क्लास के, सी वन सी टू हैं सी क्लास के। तो अब आप जब सी का ऑब्जेक्ट बनाओगे तो आप चाहोगे ये छः के छः वेरिएबल सेट कर दो आप, तो आप इस तरह से बना सकते हो।
आप कहोगे सी और ओ बी जे सी, मान लो नाम रख रहा हूँ मैं ऑब्जेक्ट का, और ओ बी जे ए भी रख सकते हो उसका नाम, कुछ भी रख दो, नाम है यार हैरी रख दो, ठीक है। और उसके बाद आप लोग ये सारे आर्ग्यूमेंट्स पास कर दो, ठीक है। जैसे मान लो आपने पास कर दिया three seven nine eleven twelve twenty two, एक दो तीन चार पाँच छः, छः आर्ग्यूमेंट्स आपने पास कर दिए। अब आप जब सी का कंस्ट्रक्टर लिखोगे तो आप क्या करोगे, सी का कंस्ट्रक्टर ऐसे लिखोगे, आप कहोगे कि जो सी का कंस्ट्रक्टर है वो ले रहा है A one, A two, A three, A four, A five, A six, कुछ इस तरह से लेकर आप क्या करोगे, सारे के सारे कंस्ट्रक्टरों को कॉल कर दोगे, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर इसका सिंटैक्स, डिराइव्ड क्लास मैंने यहाँ पर लिखा और ये सारे आर्ग्यूमेंट्स लेकर आप उसके बाद लगाओगे कोलन, ठीक है। सॉरी मैंने ये करली ब्रेस नीचे लगाना था। और उसके बाद आप क्या करोगे, सारे के सारे जो बेस क्लास के कंस्ट्रक्टर हैं, इस केस में आप बी लिख दोगे, बी को आप दे दोगे बी वन बी टू, आप कहोगे बी वन बी टू तुम ले लो। फिर आप सी को दे दोगे C one C two comma लगा के, कॉमा लगाओगे और आप ले दोगे सी को C one comma C two. और उसके बाद फाइनली जब ये सब लिख दोगे आप एक लाइन में, ये एक लाइन है, उसके बाद ये करली ब्रेस आएगा। मैं आपको एग्जाम्पल अभी दिखा दूंगा, लेकिन ये सिंटेक्स आप जो है रेफर कर लो, मैंने लिखा हुआ है ऊपर। तो डिराइव्ड कंस्ट्रक्टर सबसे पहले, और डिराइव्ड कंस्ट्रक्टर के बाद आप लोग सारे आर्ग्यूमेंट दे दो यहाँ पर, ठीक है। ये डिराइव्ड सी है इस केस में, और आप base one constructor, base two constructor, जैसे कि बी और सी मैंने यहाँ पर दिया है, आप ये दे दो और इसके रिस्पेक्टिव आर्ग्यूमेंट्स पास करा दो। जो भी इनमें से आर्ग्यूमेंट आप देना चाहते हो इनको वो पास करा दो। जैसे कि मान लो मैंने तीन और सात देना है ए, ए वन ए टू को, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा जो मेरा बी है, मैंने गलत लिख दिया एक्चुअली, मुझे सी यहाँ पर लिखना चाहिए था लेकिन मुझे यहाँ पर ए लिखना चाहिए था, तो my bad, क्योंकि जो सी की इंप्लीमेंटेशन है वो सी के अंदर मैं लिखूंगा। खैर एग्जाम्पल मैं आपको दिखा दूंगा, तो मैं यहाँ पर ए वन ए टू लिखूंगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा C one is equal to जो भी आर्ग है, मैं इसका नाम arg one arg two arg three करके लिख देता हूँ, ठीक है, या फिर इसमें डैश लगा देता हूँ simply just for simplicity sake, ये जो नाम है वो क्लैश ना करें इसलिए। तो मैं अगर इनमें डैश डैश लगा दूँ थोड़ा सा आप लोगों को सिंप्लिसिटी हो जाएगी। यहाँ पर अगर मैं डैश डैश लगा दूँ इनमें और डैश डैश लगाकर यहाँ भी डैश डैश लगा दूँ, डैश डैश, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा C one is equal to C one dash. वैसे मैंने इसको A one A two A three A four A five A six लिख दिया है, तो यहाँ थोड़ा कन्फ्यूजन मैंने क्रिएट कर दिया है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा जो सी वन है मेरा, सी वन मैं क्या देना चाहता हूँ सी वन को, आ, मैं यहाँ पर इसको पहले सही करता हूँ, मैंने A one A two B one B two C one C two के नाम से करना चाहिए था इसको, तो यहाँ थोड़ा सा कन्फ्यूजन मैंने कर दिया, I am sorry about that, but आप लोगों को मैं क्लियर कर दूंगा, ये मेरी गारंटी है, सी वन सी टू, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है मैं आपको एक बार और बताता हूँ, क्योंकि थोड़ा सा मैंने यहाँ पर टाइपो कर दिया। देखो यहाँ पर क्या हुआ, ए से बी बन रहा है, बी से सी बन रहा है, ठीक है। ए के अपने वेरिएबल्स हैं A one A two, B के अपने डेटा मेंबर्स हैं B one B two, C के अपने डेटा मेंबर्स हैं सी वन सी टू। अब क्या हुआ, जब आप ऑब्जेक्ट बना रहे हो, मान लो आपने ओ बी जे ए रखा इसका नाम, इसका नाम कुछ भी रख सकते हो आप, यहाँ पे आप इसका नाम कैट, डॉग, हैरी या कुछ भी रख सकते हो, इसका नाम A B C D E F कुछ भी रख सकते हो, यहाँ पर नाम इसका रख दो आप, और रखने के बाद आपने इसको ये सारे के सारे आर्ग्यूमेंट्स पास कर दिए। अब जब आप सी का कंस्ट्रक्टर बनाओगे, आप उसमें लिखोगे int A one dash, int A two dash. अभी यहाँ पर मैंने प्रॉपर सिंटेक्स नहीं लिखा है, बट मान लो आपने A one dash, A two dash, B one dash, B two dash, C one dash, C two dash यहाँ पर लिख दिया। फिर आप बोलोगे कि मैं बी वन डैश और बी टू डैश को पास कराना चाहता हूँ बी को, ठीक है। जैसे कि आप ये सिंटेक्स में देख सकते हो कि इनमें से कौन से आर्ग्यूमेंट आप किसके कंस्ट्रक्टर को देना चाहते हो, ये आप यहाँ पर लिख दोगे। अगर आप लोगों को समझ में नहीं आया तो एक बार और देख लो वीडियो को, लेकिन मैं आप लोगों को फिर से बता रहा हूँ ये बात। जब आप सी का ऑब्जेक्ट बना रहे हो तो आपने यहाँ पर A one dash, B one dash, B two dash, C one dash, C two dash, ये सारे आर्ग्यूमेंट्स पास किए। ए वन डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी क्योंकि ये पास किया है। ए टू डैश में सेवन आ जाएगा, बी वन डैश में नाइन आ जाएगा, बी टू डैश में इलेवन आ जाएगा, सी वन डैश में ट्वेल्व और सी टू डैश में ट्वेंटी टू आ जाएगा। फिर आपने क्या कहा, ये कोलन लगाकर आपने कहा कि भाई देखो जो बी का कंस्ट्रक्टर है उसको B one dash B two dash दे दो, तो क्या क्या मिल जाएगा, नौ और ग्यारह मिल जाएगा बी वन और बी टू को, ठीक है। ये इसका जो भी कंस्ट्रक्टर है वो कॉल हो जाएगा इन वैल्यूज़ के साथ, और ए का जो भी कंस्ट्रक्टर है वो कॉल हो जाएगा इन वैल्यूज़ के साथ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर जब ए का कंस्ट्रक्टर कॉल किया तो मैं C one dash C two dash नहीं लिखूंगा, यहाँ पर मैंने यहाँ पर इसको ए कर दिया, पहले गलती से सी लिख दिया था, तो यहाँ पर ए वन डैश और ए टू डैश है, ये आप लोग याद रखो। और वैसे क्लियर हो ही गया होगा आप लोगों को अभी तक। और उसके बाद मैं यहाँ पर जो सी का कंस्ट्रक्टर है उसकी बॉडी बना दूंगा बेसिकली, ठीक है। तो ये हमारा स्पेशल सिंटेक्स है और एग्जाम्पल दिखाऊंगा, कोई ऐसी बात नहीं है कि आप लोगों को मैं सिर्फ ये थ्योरी पढ़ा के छोड़ दूंगा। अभी बस आप लोग ग्रास्प करो जितना ग्रास्प कर सकते हो, और एग्जाम्पल देखेंगे तब और पता चलेगा। तो ये हमारा स्पेशल सिंटेक्स है C प्लस प्लस जो कि सपोर्ट करता है। अब हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे एक special case virtual base class का। चलो देखते हैं उसको कि वो स्पेशल केस क्या है वर्चुअल बेस क्लास का। देखो अगर कंस्ट्रक्टर वर्चुअल बेस क्लास का है तो वो पहले इन्वोक होगा नॉन वर्चुअल बेस क्लास से, यानी कि जो ऑर्डर मैंने आप लोगों को बताया है कंस्ट्रक्टर के इन्वोक होने का, जो कि मैंने इन रूल्स के अंतर्गत बताया आपको, मल्टीपल इनहेरिटेंस के रूल्स के अंतर्गत और मल्टी लेवल इनहेरिटेंस के रूल्स के अंतर्गत बताया, अगर वर्चुअल बेस क्लास आ गई रास्ते में तो उसको पहले मिल जाएगा, जो भी उसका जो ऑर्डर है एग्जीक्यूशन का वो ऊपर कर दिया जाएगा। और अगर मल्टीपल वर्चुअल बेस क्लासेस हैं तो उनमें फिर से ये नियम लगेगा। समझ रहे हो मेरी बात को? तो जो वर्चुअल बेस क्लास है उसको ऐसा समझ लो कि वो वीआईपी होता है, वर्चुअल बेस क्लास, उसके कंस्ट्रक्टरों को पहले कॉल करना पड़ता है, उसके कंस्ट्रक्टरों को क्या करना पड़ता है, पहले कॉल करना पड़ता है। तो the constructors for virtual base classes are invoked before any non virtual base class, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है, if there are multiple virtual base classes they are invoked in order declare. अगर मल्टीपल है तो जो भी ऑर्डर है उनमें आप लोगों को पता चलेगा कि किस तरह से हम लोग इसको इन्वोक करेंगे पुराने वाले रूल्स को देखकर, ठीक है। तो जो पुराने वाले रूल्स हैं वो लागू हो जाएंगे उनमें। लेकिन अगर वर्चुअल बेस क्लास है, कभी भी रास्ते में आ गई तो उसको एक एडवांटेज मिल जाएगा वर्चुअल बेस क्लास को, ठीक है। तो ये वर्चुअल बेस क्लास को क्या मिल जाएगा, एडवांटेज मिल जाएगा। अब यहाँ पर any non virtual base class are then constructed before the derived class constructor is executed, ठीक है। तो any non virtual base class are then constructed. तो बेसिकली कहने का मतलब यह है कि सबसे पहले क्या होगा कि बेस क्लास का जो कंस्ट्रक्टर है वो एग्जीक्यूट होगा वर्चुअल वाला, उसके बाद नॉन वर्चुअल वालों का नंबर आएगा। यानी कि पहले सारे वर्चुअल बेस क्लासेस जो हैं वो इन्वोक हो जाएंगे और उसके बाद नॉन वर्चुअल वालों का नंबर आएगा। तो ये थी हमारी थोड़ी सी थ्योरी जो कि हम लोगों ने देखी। मैं चाहूँगा कि आप लोग इस वीडियो को दो बार देख लो। फ़ायदा इस वीडियो को दो बार देखने का क्या है, इस वीडियो को दो बार अगर आप देखोगे तो आपको इन सब चीज़ों की क्लैरिटी आ जाएगी थोड़ी सी। फिर हम जब एग्जाम्पल करेंगे तो ये जो नियम है, देखो ये नियम बहुत ऑब्वियस है जो कि मैंने आपको बताया इस वीडियो में, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसको दो बार आप लोग देख लो वीडियो को, क्योंकि नियम जो है वो थोड़े से क्लियर हो जाएंगे, आप लोगों को एक क्लैरिटी मिल जाएगी नियमों की। तो हम लोग देखेंगे अपने अगले वीडियो में कि किस तरह से इसका कोड एग्जाम्पल हम लोग लिखेंगे। और ये इनहेरिटेंस का थोड़ा सा एडवांस टॉपिक है, ये मैं मानता हूँ, इसीलिए मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूँ, मैं आपको डराने के लिए नहीं बोल रहा हूँ ये बात, मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि आपको समझ में ना आए, मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप थोड़ा सा थोड़ा सा अलर्ट हो जाओ ज़्यादा कि हाँ यार यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देने की मुझे ज़रूरत है। अब अगर आप ऐसा करोगे तो आप लोगों को थोड़ा सा जब ध्यान ज़्यादा होता है किसी भी चीज़ में तो you know आप लोग थोड़ा ध्यान दे के सीखते हो और थोड़ा आप लोग ज़्यादा अच्छे से करते हो फिर चीज़ों को, ठीक है। सो आई होप कि ये चीज़ समझ में आप लोगों को आ गई होगी। सो यहाँ पर अभी इस वीडियो में इतना ही गाइस। अगर लाइक नहीं किया इस वीडियो को आप लोगों ने तो लाइक ज़रूर कर देना। और मैंने C प्लस प्लस की जो प्लेलिस्ट है वो डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है या फिर आप मेरा चैनल खोल के उसको विजिट कर सकते हो, वहाँ पे आपको मिली जानी है प्लेलिस्ट, तो ज़रूर एक्सेस कर लेना यार प्लेलिस्ट, क्योंकि प्लेलिस्ट अगर आपने बुकमार्क करके नहीं रखी है तो that's not a way to watch a course. मैं कहता हूँ आप लोग अगर कोर्स की प्लेलिस्ट को एक्सेस करके वॉच करते हो कोर्स तो वो ज़्यादा बेटर रहता है। सो फिलहाल के लिए अभी इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.